हेलो सुरेंट्स तो आज्के इस वीडियो में हम सीखने वाले किस तरीके से आप एक्सेर में ग्रूव्व्गरा वॉल में क्रेयट कर सकते वो देखने वाले बाइ यूजिंग इडिट पॉली तो सबसे पहले हम क्या करेंगे एक box create करेंगे जैसे कि exterior wall वगरे में या फिर किसी भी object में आप create कर सकते है grooves किस तरह के से create करना एकदम simple way में वह आज के इस वीडियो में हम देखेंगे तो हमने simply क्या किया है एक box create किया है यहाँ पर आप box create करने के बाद आपको क्या करना होगा simply इसको हम edit poly में convert करेंगे चाहिए तो आप right click करते हुए भी कर सकते या फिर यहाँ पर modifier जो भी है tab वहाँ पर आने के बाद भी आप कर सकते तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा यहाँ पर जो height segment है इसका जैसे की fire हमने रखा है आप चाहिए तो जितना आपको groups चीए उसके सबसे आप उसको increase कर सकते हैं हमने यहाँ पर height segments लिया है बाकी कुछ भी length और width segment नहीं लिया यहाँ पर तो simply हमने height segments लिया है उसके बाद हम इसको edit poly modifier यहाँ पर apply कर रहे हैं अब जो भी edges है आप उसको select कर सकते हैं लान क्कोरेंगे सब हमने सबी lle // kö हम इसको select कर लेंगे अब यह जएसे select कर लेंगे उसके बाद क्या करेंगे इसको chamfer जो भी हम यहाँ पर edit जो भी it is मुचकर अस के सबसे हम इसको effect apply कर देंगे तो यहाँ पर हमने customer apply कर दिया है अब इसको select कर लेंगे point से बाकी जितना भी यहां पर polygons है हम उसको select कर लेंगे और इसको क्या करेंगे extrude जो modifier है वो apply कर देंगे तो जिस तरीके से हम extrude apply कर देंगे modifier उसके बाद क्या होगा यहां पर जो भी हमने chamfer लगाया था जिस edges को उतना पार्ट में क्या हो जाएगा यहां पर create हो जाएगा तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं एकदम सिंपल वे में वितिन टू मिनिट्स आप क्या कर सकते एकस्टिरेर वाल या फिर केसी भी ऑबजेक्ट में बाई उजिंग इडिट पॉली आप ग्रूस क्रेट कर सकते होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा यह अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज सब्सक्राब आइन लाइक कीजिए टैंक्स वर वाचिंग वाक कीजित बाई